Hi guys, welcome back to Pepcoding. तो इस वीडियो हम कवर करने जा रहे हैं फिक्स्ड साइज एरे, ठीक है। तो इस वीडियो में हम फिक्स साइज एरे की बात करेंगे, फिक्स साइज एरे क्या होते हैं, ठीक है। और इसके मैं कुछ मेथड्स ही बताऊंगा आपको, जैसे कि कैसे हम वैल्यू गेट करते हैं एरे में से, ठीक है, कैसे अपडेट करते हैं, कैसे अपडेट करते हैं, और इसी में हम देखेंगे किस तरह डिलीट करते हैं कोई वैल्यू किसी पर्टिकुलर इंडेक्स पे, ठीक है। इंडेक्स ही बता दूंगा आपको इंडेक्स क्या होते हैं, ठीक है। वैसे यार जिन्होंने कोई ना कोई लैंग्वेज कर रखी हुई उन्हें पता होगा ये ऑलरेडी, ठीक है। और मैं इसमें क्या बताऊंगा आपको, लेंथ कैसे चेक करते हैं एरे की, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे कि मेमोरी में किस तरह बनाया जाता है एरे, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया था, रेफरेंस टाइप जो वेरिएबल होते हैं, रेफरेंस टाइप जो वेरिएबल्स होते हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं, बाय डिफॉल्ट स्टोरेज में ही बनते हैं, ठीक है। जिसका एग्जाम्पल था स्ट्रिंग, स्ट्रिंग वैल्यू टाइप नहीं था, रेफरेंस टाइप था, ठीक है। वैल्यू टाइप क्या होते हैं, वैल्यू टाइप जैसे कि अनसाइन इंट, इंट, एड्रेस, ठीक है, ये सब थे वैल्यू टाइप। और जो रेफरेंस टाइप होते हैं वो होते हैं स्ट्रिंग। रेफरेंस का क्या अर्थ होता है, रेफरेंस का अर्थ ये होता है कि जिस एड्रेस को पॉइंट करते हैं ना, जिस एड्रेस को पॉइंट करते हैं, ठीक है, वो खुद वैल्यू स्टोर नहीं करते हैं, वो एक एड्रेस को स्टोर करते हैं अपने अंदर, ठीक है। स्ट्रिंग जो होती है एड्रेस को स्टोर करती है, और एड्रेस कहाँ का होता है वो, जहाँ पे वैल्यू रखी होती है जो स्ट्रिंग के अंदर है, ठीक है। ये मोटा मोटा मतलब है, ठीक है। तो जिन्हें नहीं पता था उनके लिए बता दिया, बाकी यार जिनको कोई ना कोई प्रॉब्लम करी है जिन्होंने, वो जानते हैं इस बात को, ठीक है। चलिए ओके, ठीक है। तो मैं एक कॉन्ट्रैक्ट बनाता हूँ, कॉन्ट्रैक्ट बनाया मैंने फिक्स्ड फिक्स्ड साइज एरे नाम से, ठीक है, डन। तो मैं एरे बनाना चाहता हूँ, सपोज मैं एरे बनाना चाहता हूँ अनसाइन इंटीजर टाइप का, ठीक है, किसी भी टाइप का एरे बना सकते हैं, ठीक है। एरे क्या है सिंपल ये समझिए, ठीक है। मैं फिक्स साइज बना रहा हूँ ना, फिक्स साइज ये करेगा कि जिन्होंने कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं करी उनके लिए बता रहा हूँ, बाकी यार जिन्होंने कर रखी है उन्हें पता है ऑलरेडी। आप ये समझिए सिंपली बॉक्सेस आ जाएंगे आपके पास जो कंटिन्यू होंगे, एक के बाद एक होंगे, ठीक है। और हर एक बॉक्स में आप किस टाइप की वैल्यू रखेंगे, जिस टाइप का आप वेरिएबल, जिस टाइप का आप डेटा टाइप देंगे अपने, जो डेटा टाइप आप अपने एरे को देंगे, जो डेटा टाइप अपने एरे को देंगे वही डेटा टाइप, उसी डेटा टाइप की वैल्यूज आप हर एक बॉक्स पे रख सकते हैं, ठीक है। और ये कितने बॉक्स होंगे, ये उतने बॉक्स होंगे जितना आप साइज पास करेंगे स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर, ठीक है। कैसे बनाते हैं ये देखिए, ठीक है। ये थोड़ा सा ओवर व्यू उनके लिए भी देता चलता हूँ साथ साथ जो पहली बार कुछ लैंग्वेज, किसी लैंग्वेज को उठा रहे हैं, ठीक है। चलिए तो मैं यहाँ लिखता हूँ, मैं चाहता हूँ अनसाइन इंटीजर टाइप का एरे बने, ठीक है। और स्क्वायर ब्रैकेट में साइज देते हैं उसका, फिक्स साइज है ना, हम फिक्स साइज की बात कर रहे हैं, डायनेमिक साइज की अगली वीडियो में बात करेंगे, ठीक है। फिक्स साइज दे रहे हैं हम यहाँ पे, कितना साइज देना चाहते हैं हम इसको, तो जी हम साइज देना चाहते हैं जैसे फाइव का, ठीक है, फाइव का साइज देना चाहते हैं, ठीक है। इसमें मतलब फाइव बॉक्सेस हों कंटिन्यूस, एक के बाद एक के बाद, ठीक है। हर एक बॉक्स पे एक अनसाइन इंटीजर टाइप की वैल्यू आएगी, इसका अर्थ ये हुआ। इसको मैं कर देता हूँ पब्लिक, इसको मैं पब्लिक कर दिया, विजिबिलिटी पब्लिक कर दी, और इसका कुछ नाम देते हैं फिक्स्ड एरे रख देते हैं सिंपल ए आर आर, ठीक है। और इसके अंदर जो वैल्यू चढ़ाना चाहता हूँ ये भी तीन तीन तरह से चढ़ जाएगी वैल्यू इसमें, कंस्ट्रक्टर या फिर यहीं के ही इनिशियलाइज कर दूँ इसके अंदर, या फिर फंक्शन के अंदर कर दूँ, ठीक है। मैं लिखता हूँ इसमें वैल्यू रखते हैं, क्या डालें, टेन ट्वेंटी थर्टी और फोर्टी टेन फिफ्टी, तो पांच वैल्यू हो गई और सेमीकॉलन, ठीक है। अगर मैंने क्या किया, मेरे पास बॉक्सेस तो पाँच है, मैंने क्या किया, छठी वैल्यू डालने का ट्राई करता हूँ आपके सामने, देखना ऑटो कंपाइलर ऑन है, जैसे कुछ करूँगा दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। पांच वैल्यू है, मैं डालता हूँ छठी वैल्यू, देखो वार्निंग आ गई, मतलब एरर आ चुकी है, ठीक है। ये पढ़ लो तुम, ये सेम बात यही कह रहा है कि यार तुम्हारा साइज़ जो है ना एरे का वो कम है, तुम वैल्यू ज़्यादा डाल रहे हो, ठीक है, बस इतनी बात। तो जितना यहाँ साइज़ डिक्लेयर करते हैं उतनी साइज़ ही हमको एरे बनाना पड़ता है। डन, ऐसे बनता है हमारा फिक्स साइज एरे। ओके जी, ये हो गया। इसे आपको डिप्लॉय करके दिखाता हूँ, ठीक है। कंपाइल तो हो चुका है, ग्रीन टिक आ चुका है। डिप्लॉय, ये पहले वाले डिप्लॉय हो रखे हैं, इनको हटाते हैं। डिप्लॉय किया ऐसे, हम्म, ठीक है। अभी क्या आ रहा है मेरे पास, ये जो एरे है ये पब्लिक है, ठीक है। आप सोच रहे होंगे कि यार ये वैल्यू आ जानी चाहिए थी, लेकिन नहीं, ये वैल्यू नहीं आती है। इंडेक्सेस होते हैं एरे में, इंडेक्सेस होते हैं जो पहली बार कर रहे हैं उनके लिए बता देता हूँ। इंडेक्सिंग कहाँ से स्टार्ट होती है, जीरो से। ये zero one two three four, ठीक है। जो बॉक्सेस होते हैं ये, ये बॉक्सेस के नंबर है सिंपल, ठीक है। पहले बॉक्स में वैल्यू है टेन, दूसरे बॉक्स में वैल्यू है ट्वेंटी। इसको अच्छे से बना के दिखाऊँ, इसको अच्छे से बना के दिखा देता हूँ, ठीक है। तो मेरे पास क्या यहाँ पे है, नहीं है, नहीं, ठीक है, ऐसे बनाना पड़ेगा यार, चित्रकला में इतना माहिर तो हूँ नहीं मैं, पर देखते हैं, ठीक है। और ठीक है, पांच बॉक्स हो गए। इस बॉक्स का इंडेक्स होगा जीरो, इसका होगा वन, इसका होगा टू, इसका होगा थ्री, इसका होगा फोर, ठीक है। तो जो फाइव साइज का एरिया था मेरा, उसमें लास्ट इंडेक्स होता है फोर, इस बात को याद रखना है। इसका कितना साइज है, इसकी लेंथ कितनी है, इसकी लेंथ कितनी है, साइज लेंथ एक ही बात है, तो इसकी लेंथ कितनी है, इसकी लेंथ है फाइव, ठीक है, लेंथ है फाइव इसकी, ठीक है। इसको हटाते हैं, आजू बाजू से चीज़ों को हटाते हैं। अब इसके इस इंडेक्स पे क्या वैल्यू है, इस इंडेक्स पे वैल्यू है टेन, फर्स्ट इंडेक्स की वैल्यू। फर्स्ट इंडेक्स कौन सा है, फर्स्ट इंडेक्स का जो इंडेक्स नंबर होता है वो होता है zero, first index, second index, third index, ठीक है। चलिए यहाँ क्या वैल्यू आएगी, ट्वेंटी, यहाँ आएगी थर्टी, यहाँ आएगी फोर्टी, यहाँ आएगी फिफ्टी, ठीक है। अब ये पूछ रहा है, ये क्या पूछ रहा है यहाँ पे, ये पूछ रहा है कि जो आपको कौन से वाले इंडेक्स की वैल्यू चाहिए, ये ये बात पूछ रहा है यहाँ पे, समझ में आ रही है बात, ठीक है। पब्लिक करने से क्या होता है, मैंने आपको बताया था, पब्लिक करने से गेट फंक्शन बन जाता है सिंपल, तो इसकी वैल्यू गेट कर सकते हैं, ठीक है। गेट फंक्शन मतलब किसी भी वेरिएबल का, किसी भी वेरिएबल का किसी भी डेटा टाइप के साथ आप पब्लिक लगा देते हैं, तो अब आप उसके साथ क्या कर रहे हैं, सिंपली एक गेट फंक्शन आ दिया। बहुत स्टार्टिंग बता दी थी वाली बात, तो चलो इसको डिस्कस करना कोई डिस्कस करने कोई फायदा नहीं, ठीक है, ठीक है। यहाँ मैं क्या लिखता हूँ, यहाँ मैं लिखता हूँ मुझे थर्ड इंडेक्स की वैल्यू चाहिए, थर्ड इंडेक्स पे क्या है, फोर्टी, फोर्टी आना चाहिए, आ रहा है क्या, लो जी फोर्टी आ रहा है। अब बात समझ गए, जीरो इंडेक्स की जगह सेकंड इंडेक्स पे देख लेते हैं, सेकंड इंडेक्स होता है जीरो वन टू, थर्टी आना चाहिए, आ रहा है क्या, थर्टी आ रहा है, समझ गए बात को, ठीक है। तो इस तरह क्या काम करते हैं, हमारा एरे काम करता है, इस तरह डिप्लॉय करके उसकी वैल्यू चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, एक फंक्शन बनाता हूँ, उसके अंदर मैं आपको इसके सारे के सारे जो मेथड्स हैं उनको यूज़ करना सिखाता हूँ, किस तरह इसके मेथड्स को यूज़ करते हैं, ठीक है। क्या क्या होते हैं, लेंथ और अपडेट और क्या डिलीट और क्या था हमारे पास, गेट तो मैंने आपको दिखाई दिया, चलो गेट भी करके दिखा दूंगा आपको। सिंपली अगर मैं कोई पर्टिकुलर वैल्यू इस एरे में से निकालना चाहता हूँ ना किसी एक वेरिएबल में स्टोर करने के लिए, तो वो भी कैसे करते हैं वो भी दिखा देता हूँ, ठीक है। डिप्लॉय करने के बाद गेट कैसे करते हैं वो तो इस तरह करते हैं, आपने देख लिया। हटाते हैं इसे, तो चलिए शुरू करते हैं। चलो भाई, और इस बात को तो समझ रहे हो ना कि मैं यहाँ पे क्यों नहीं दिखा रहा आपको ये सब डिलीट अपडेट वगैरह, क्योंकि यहाँ तो सिर्फ स्टेट वेरिएबल इनिशियलाइज कर सकते हैं या फंक्शन बना सकते हैं। मैंने आपको बताया कि तीन चार चीज़ें हो सकती हैं यहाँ पे, मॉडिफायर कर सकते हैं, ठीक है, मॉडिफायर बना सकते हैं यहाँ पे, तो याद रखना उस बात को। तो ये फंक्शन में होगा ये वाला काम भी, ठीक है। फंक्शन बनाया मैंने किस नाम से, एरे नाम से बना देता हूँ, ठीक है। और इसमें अभी कोई वैल्यू नहीं आएगी, ओके। और इसे पब्लिक टाइप बना दूँ, पब्लिक टाइप बना देता हूँ, ठीक है। ये छेड़खानी करेगा इसके साथ, और इसमें कुछ अपग्रेडेशन भी होंगे स्टेट वेरिएबल में, ये स्टेट ही तो हुआ, ये स्टेट वेरिएबल हुआ, ठीक है। इसमें कुछ अपग्रेडेशन भी होंगे, तो ना व्यू बनाऊंगा ना इसे प्योर बनाऊंगा, ठीक है। और रिटर्न में देख लेते हैं, रिटर्न करा देता हूँ, चलो कुछ रिटर्न्स, रिटर्न्स करा देता हूँ, कुछ वैल्यू रिटर्न रिटर्न करा दूंगा मैं, ठीक है। क्या रिटर्न कराऊंगा अभी डिसाइड नहीं कि अनसाइन इंटीजर होगा कोई ना कोई, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर ऑलरेडी अनसाइन इंटीजर पड़ा हुआ है ना, तो वही तो रिटर्न कराऊंगा कोई ना कोई इंटीजर, ठीक है। मैं इसके बाद आपको ये भी सिखाऊंगा कैसे पूरा का पूरा एरे रिटर्न करते हैं, ठीक है, वो इसके बाद देख लेंगे, ठीक है। और ये भी देख लेंगे कि जो फिक्स साइज एरे होता है ना, फिक्स साइज जो एरे होता है वो किस तरह बनता है हमारा एक फंक्शन के अंदर, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया था, जैसे हमने देखी थी स्ट्रिंग, स्ट्रिंग क्या थी, बाय डिफॉल्ट कहाँ स्टोर होती थी, स्टोरेज में। ऐसे ही जो हमारा एरे है बाय डिफॉल्ट कहाँ स्टोर होता है, स्टोरेज में, ठीक है। जैसे हम स्ट्रिंग को अगर फंक्शन में यूज़ करना चाहते थे, हम मेमोरी लगा देते थे उसके आगे, एक कीवर्ड यूज़ करते थे। यहाँ भी कुछ होगा, ठीक है, यहाँ भी मेमोरी लगता है लेकिन थोड़ी अलग तरीके से, ठीक है, थोड़ा अलग तरीके से देखना पड़ेगा उसको उसको, ठीक है। चलिए, तो मैं यहाँ क्या करता हूँ, मैं आपको पहले दिखाता हूँ कोई वैल्यू रिटर्न करके, ठीक है। मैं लिखता हूँ अनसाइन इंट, कुछ भी नाम दे देता हूँ इसका, टेम्प, ठीक है, टेम्परेरी। अभी कोई वैल्यू डाली नहीं है मैं इसके अंदर। मैं क्या करूँगा, वार्निंग यार, सिंपल वार्निंग की यूज़ नहीं किया आपने, ठीक है। और दूसरी वार्निंग इसके लिए कि आपने रिटर्न नहीं किया कुछ, ठीक है, साथ साथ कंपाइल हो रहा है ना इसलिए, ठीक है। मैं क्या लिखता हूँ यहाँ पे, टेम्प इक्वल्स टू कोई एक वैल्यू को मैं निकालना चाहता हूँ, ठीक है, टेम्प में किसी भी इंडेक्स की वैल्यू निकाल सकता हूँ। जैसे मैंने फिफ्थ इंडेक्स, फिफ्थ इंडेक्स तो है ही नहीं इसमें, चलो ठीक है मैं दिखाता हूँ। अगर मैं फिफ्थ इंडेक्स लिखता हूँ, ठीक है, वार्निंग आनी शुरू होगी। वार्निंग नहीं मतलब एरर आना, वार्निंग तो थोड़ा इसमें शायद आपको कलर दिख नहीं रहा होगा सही से, ऑरेंज कलर होता है तो इसका मतलब होता है वार्निंग, रेड कलर होता है तो इसका मतलब होता है एरर है, ठीक है। मैं कौन सा इंडेक्स उठाता हूँ, उठाता हूँ थर्ड इंडेक्स उठा लिया जी, ओके, और इसको कर दूंगा रिटर्न, रिटर्न कर दूंगा टेंथ को, ठीक है, कर दिया, डन जी। क्या वार्निंग है भाई, क्या वार्निंग आ रही है? तो ये सिंपल ये वाली बात कह रहा है कि अभी हमने इसमें कुछ चेंज नहीं किया है ना, बस रीड कर रहे हैं, तो इसको व्यू कर दो, तो कर दो व्यू, अभी व्यू कर दो, बाद में जो मैं काम करने वाला हूँ ना उसमें यार व्यू काम नहीं करेगा, ठीक है। मैं अपडेट करूँगा ना वैल्यू यहाँ पे इसकी, इसलिए मैंने किया नहीं था, अभी आपको एक एक करके दिखा रहा हूँ। पहले मैंने सोचा था सारा एक साथ ही करा दूँ, ठीक है, लेकिन कुछ नए लोग हैं तो उन्हें समझ में नहीं आएगी। रिटर्न क्या हो गया यहाँ से, थर्ड इंडेक्स जो वैल्यू है टेम्प में आ जाएगी और रिटर्न हो जाएगी, ठीक है। इसको डिप्लॉय करते हैं, पहले तो इसको हटाते हैं, चलो भाई डिप्लॉय हो जाओ, और डिप्लॉय किया, ये तो ये वाला एरर हो गया, ठीक है, और ये हो गया ये फंक्शन, ठीक है, ये फंक्शन हो गया। इसको मैं प्रेस करता हूँ, मेरे पास वैल्यू आ गई फोर्टी, तो हमारी जो थर्ड इंडेक्स था, third zero one two three, forty value थी, फोर्टी आ गई, ठीक है। तो ऐसे वैल्यू गेट हो जाती है, ऐसे वैल्यू किसी भी, हम किसी एक वेरिएबल में, ठीक है, गेट कर सकते हैं। इसका मैंने टाइप अनसाइन इंटीजर क्यों रखा, इस बात को समझ रहे हो ना, क्योंकि सारी अनसाइन इंटीजर ही तो स्टोर थे यहाँ पे, ये सारे अनसाइन इंटीजर हैं हर बॉक्स पे, ठीक है, इसलिए इसका डेटा टाइप भी अनसाइन इंटीजर रखा मैंने। ओके जी, डन, ये हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, तुम्हें अपडेट करके दिखाता हूँ, ठीक है, अपडेट करके दिखाता हूँ। अपडेट के लिए इसको कमेंट करते हैं, कमेंट आउट करते हैं इसको, या फिर रखे रहने दो, ठीक है। हम इसको अपडेट किस तरह करेंगे, अपडेट करते हैं। अपडेट करने का बहुत आसान तरीका है यार, कुछ भी नहीं है। मेरा ये एरर है ना, एरे का नाम है ए आर आर, मैं लिखूंगा ए आर आर। किस इंडेक्स पे अपडेट करना है, किस वैल्यू को अपडेट करना है, उसका इंडेक्स, ठीक है, इस वैल्यू को, इस वैल्यू को, इस वैल्यू को, जिस वैल्यू करना है उसका इंडेक्स, तो उसका इंडेक्स लेते हैं हम, ठीक है। इसका इंडेक्स लिया हमने, मैं कर, करना चाहता हूँ सेकंड इंडेक्स की वैल्यू को, सेकंड इंडेक्स पे कौन है, थर्टी है, ठीक है, first index, second index, third index, ठीक है। चलो इसमें मैं करना चाहता हूँ वैल्यू तीन हज़ार कर दी मैंने, ठीक है। अब मेरा जो एरर दिखेगा, अब मेरा वो दिखेगा टेन ट्वेंटी तीन हज़ार और फोर्टी फिफ्टी, और ये जो आ रही है ना यार, ये एरर आ रही है, इसकी वजह से आ रही है, ठीक है। बस अब एरर हट गई, क्योंकि मैंने इसमें कुछ अपडेट कर रहा हूँ ना, स्टेट वेरिएबल में अपडेट, तो व्यू कैसे यूज़ कर सकता हूँ, व्यू यूज़ नहीं कर सकता, ये सिंपल टाइप का बनाना पड़ेगा मुझे। ओके जी, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ से ना, या ये सबसे पहले क्या करके दिखाता हूँ मैं तुम्हें, मैं तुम्हें करके दिखाता हूँ गेट, ठीक है। ये क्या था, ये था अपडेट।
ये था अपडेट, ठीक है। अब बोलोगे जी चेक भी कराई दो ना, तो चेक करा देता हूँ मैं तुम्हें। मैं क्या करता हूँ, पहले यहाँ ले लेता हूँ वैल्यू, ठीक है। मैं ये यहाँ पे क्या करता हूँ, सेकंड इंडेक्स, और एक और वेरिएबल बनाता हूँ। क्या कर रहा हूँ अभी बताता हूँ। अनसाइन इंट, इसको बना देते हैं टेम्प टू, इसमें वैल्यू दे देते हैं एरे की सेकंड इंडेक्स की, ठीक है। पहले मैं रिटर्न कर रहा हूँ टेम्प, ठीक है। तो इसको हटाते हैं, वो हटा दिया, और अच्छा एक सेकेंड, सेमीकोलन बाहर आएगा, बाकी सब कुछ सीख सही है। और ये क्या कह रहा है, हम्म, अनयूज, अच्छा अभी इसको यूज़ नहीं किया तो वार्निंग दिखा रहा है सिंपल, और कुछ भी नहीं, ठीक है। डिप्लॉय करते हैं, डिप्लॉय कर दिया। अब चेक करेंगे, मैंने एरे फंक्शन को कॉल किया, ठीक है, तो कॉल किया तो कुछ हुआ नहीं, कैसे नहीं हुआ, एक सेकेंड, मुझे लगता है चेक करना पड़ेगा। तो ओके जी, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। ये सिंपल टाइप का फंक्शन है, इसलिए रिटर्न इस पर काम नहीं करता है, ठीक है। बस इतनी सी बात है, इस पर रिटर्न काम नहीं करता है, कोई बात नहीं। दूसरा तरीका है यार हमारे पास, हम दूसरे तरीके से आपको वैल्यू दिखाएंगे, हम आपको दूसरे तरीके से वैल्यू दिखाएंगे, ठीक है। अब क्या है, ये जो फंक्शन चला है, ठीक है, फंक्शन चला है तो इसने क्या किया, यहाँ पे अपडेट कर दिया ना वैल्यू, यहाँ वैल्यू अपडेट कर दिया। अब इन सबको हटाओ, अगर रिटर्न हो नहीं रहा है तो इन सबको हटाओ, साइड करो, कोड क्लियर करो, चीज़ें समझने में आसानी होनी चाहिए हमें, ठीक है। यहाँ क्या था पहले थ्री था, थ्री का थ्री आने दिया, ठीक है। ये देखो क्या हो रहा है, अब क्या होने वाला है वो देखते हैं। और ये क्या वार्निंग है भाई, किस चीज़ की वार्निंग आ रही है, तो कल टेम्प टू, अरे टेम्प टू को भी हटाओ जी, हमें नहीं चाहिए। मेरा फंक्शन आया, फंक्शन अपडेट कर दिया वैल्यू, मैं देखना चाहता हूँ कि मेरी अपडेट होने के बाद वैल्यू क्या आई है, ठीक है। अभी दिक्कत समझ गए ना, दिक्कत क्या थी, दिक्कत ये थी कि जो मेरा सिंपल टाइप का फंक्शन होता है वो रिटर्न नहीं करता कुछ भी, ठीक है, वो रिटर्न नहीं करता कुछ भी। चलो बोला इसे, इस फंक्शन को मैंने रन किया, इस फंक्शन को मैंने रन कर दिया, रन कर दिया। उसके बाद देखो क्या होता है। मैंने क्या किया, एरे की मैं चाहता हूँ कि कौन सा, मैंने सेकंड इंडेक्स चेंज किया ना, सेकंड इंडेक्स चेक करेंगे, और क्या है तीन हज़ार है। मुझे तो मैं ना एक और बार चेक करके दिखा देना चाहिए, ठीक है। मैं फिर से डिप्लॉय करता हूँ, क्या करता हूँ मैं इस बार, पहले तो मैं सेकंड इंडेक्स दिखा देता हूँ बिना इस फंक्शन को रन करे। सेकंड इंडेक्स दिखाता हूँ, क्या लिखा है इस पर, थर्टी लिखा है, इसको रन किया। अब दोबारा से गेट करते हैं इसको, तीन हज़ार आ गया, ठीक है। तो सिंपल यार, इस तरह से अपडेट होता है, इस तरह से अपडेट होता है, समझ गए। अगली चीज़ क्या देखते हैं, हम्म, अगली चीज़ देख लेते हैं हम, अगली चीज़ देख लेते हैं हम डिलीट, ठीक है। डिलीट कैसे करनी है, डिलीट क्या करता है, किसी भी इंडेक्स की वैल्यू को मैं डिलीट कर सकता हूँ। जैसे ही इंडेक्स की वैल्यू डिलीट करूंगा ना मैं, वहाँ पे क्या आ जाएगा, उसकी जो डिफॉल्ट वैल्यू थी, ठीक है, वो आ जाती है। और हाँ, डिफॉल्ट वैल्यू से याद है, यहाँ पे तुम्हें डिफॉल्ट वैल्यू बता देनी चाहिए मुझे, ठीक है। मैंने आपको बताया था अनसाइन में क्या होती है, साइन में क्या होती है, एड्रेस में क्या होती है, बाइट में क्या होती है, स्ट्रिंग में क्या होती है। ऐसे ही एरे में जो बाय डिफॉल्ट वैल्यू होती है, ये किस टाइप का है, ये होता है अनसाइन इंट का ना। तो हर बॉक्सेस पे अनसाइन इंट है कोई ना कोई, क्या होगी डिफॉल्ट वैल्यू, जीरो होगी, ठीक है। बस सिंपल।
तो जो जैसा मैं तुम्हें बताया था अनसाइन इंट में होता है, तो अनसाइन इंट के सारे बॉक्सेस हैं, जो अनसाइन इंट की डिफॉल्ट वैल्यू होती है वो यहाँ डिफॉल्ट वैल्यू होगी। तो डिलीट क्या करेगा, डिफॉल्ट वैल्यू पे लाके खड़ा कर देगा, ठीक है। यहाँ से क्या करेगा, वैल्यू को हटा देगा, इस वैल्यू को हटा देगा, इस वैल्यू को हटा देगा, जिस वैल्यू को, जिस इंडेक्स वैल्यू को हटाना चाहता हूँ मैं, ठीक है। तो डिलीट कैसे यूज़ करते हैं, तो मैं क्या लिखूंगा, सिंपल डिलीट, ठीक है, एक कीवर्ड होता है डिलीट, ठीक है। और जिस एरे में से, जिस एरे, जो भी एरे का नाम है, मेरा एरे का नाम है ए आर आर, ठीक है, इसमें से मैं किस इंडेक्स वैल्यू डिलीट करना चाहता हूँ वो इंडेक्स डाल दो साथ में, एरे का नाम और उसका इंडेक्स, ठीक है, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर। मैं चाहता हूँ फोर्थ इंडेक्स की वैल्यू, यानी लास्ट वाला है ना, ये हट जाए, इसका जीरो आ जाए। जीरो क्यों आ रहा है, क्योंकि डिफॉल्ट वैल्यू उसकी, ठीक है। ये जो फिक्स साइज है ना, साइज तो फिक्स रहेगा इसका, साइज फिक्स साइज होता है ये, ठीक है, साइज फिक्स है। डिलीट क्या करता है, डिलीट ऐसा नहीं करता, साइज को कम कर देता है। अगली वीडियो में जब मैं आपको डायनेमिक एरे के बारे में बताऊंगा तो वहाँ बताऊंगा पुश पॉप नाम के दो फंक्शन होते हैं, दो मेथड्स होते हैं, वो ऐसा कुछ काम करते हैं। चलो अभी वहाँ नहीं जाते हैं, अभी सिंपल ही फोकस करते हैं, ठीक है। तो साइज कम नहीं होगा, यहाँ सिर्फ वैल्यू जीरो आ जाएगी, ठीक है जी। मैंने कर दिया इसको, अब मैं करता हूँ इसको डिप्लॉय, ओके। अभी चेक कर लेते हैं हमारे फोर्थ इंडेक्स पे क्या रखा हुआ है, फिफ्टी रखा हुआ है। और मेरे आ, मेरे कौन सा इंडेक्स था ये, third, second index, second index, ठीक है। मेरे सेकंड इंडेक्स पे क्या रखा हुआ है, थर्टी। मैंने वाला फंक्शन चलाया, ठीक है। अब मैं क्या देखता हूँ, अब मैं देखता हूँ कि मेरे सेकंड इंडेक्स पे क्या रखा हुआ है, जो कि आप जानते हैं, ये तो आपने पहले देख लिया था। अब देखिए डिलीट की, डिलीट का कमाल क्या है, फोर किया मैंने और जीरो आ गया, समझ गया ना, डिफॉल्ट वैल्यू पे आके खड़ा कर देने का मतलब क्या था, ओके। और लास्ट था लेंथ, लेंथ कैसे चेक करते हैं, ठीक है, लास्ट है लेंथ, ठीक है। तो ले एक सेकंड, ये कैसे हो गया लेंथ, ओके, टैब दब जाता है यार, ठीक है, ओके, ठीक है। मैं एक पहले वेरिएबल बना लेता हूँ अनसाइन इंट का, इसमें क्या है, लेंथ स्टोर कर लूँगा, ठीक है, अनसाइन इंट का इसमें लेंथ स्टोर कर लूँगा, ठीक है। लेंथ इक्वल्स टू लेंथ अब कैसे निकालते हैं, लेंथ निकालने के लिए पहले एरे का नाम लिखेंगे, एरे का नाम है मेरा ए आर आर, ठीक है। यहाँ पे एरे का नाम मैंने ए आर दिखा रखा है, कुछ भी दे रखता हूँ मैं, ठीक है, वेरिएबल का नेम है, याद रखना इस बात को। लेंथ, लेंथ, बस बात खत्म हो गई यार, यहीं पे बात खत्म हो गई, ठीक है। अब क्या है, ये क्या वार्निंग दिखा रहा है, ये वार्निंग क्या दिखा रहा है, अनयूज्ड, बस अनयूज्ड, ठीक है। यूज़ करते हैं, अभी यूज़ करेंगे। इस सबको मैं कर देता हूँ यार, कमेंट कर देता हूँ इस सबको कमेंट, ठीक है, इस सबको मैंने कमेंट कर दिया। कमेंट कैसे किया, कंट्रोल और बैक स्पेस, ओ बैक स्लैश, ठीक है। अब यहाँ पे से रिटर्न कर देता हूँ, रिटर्न, और रिटर्न्स में क्या करेंगे हम, अनसाइंड, ठीक है, ठीक है जी। और क्या ये कुछ चेंज कर रहा है, नहीं नहीं, सिर्फ व्यू करेंगे, क्योंकि सिर्फ लेंथ देख रहा है, मतलब इसको यूज़ तो कर रहा है, स्टेट वेयर को यूज़ तो कर रहा है, रीड तो कर रहा है ना उससे, ठीक है। तो लेंथ कर दिया। अब क्या कह रहा है ये, अच्छा रिटर्न करो भाई, रिटर्न करो, रिटर्न करो लेंथ को, अभी तो लेंथ देखेंगे, ठीक है, ओके। अब डन, अब इसे डिप्लॉय करूँगा, डिप्लॉय करा मैंने, ठीक है। लेंथ आजा, मेरी लेंथ कितनी आनी चाहिए, फाइव आनी चाहिए, तो एरे दबाया मैंने, फाइव आ गया, ठीक है, यानी इस वेरिएबल के अंदर इसकी लेंथ आ गई, ठीक है, लेंथ इसलिए इससे आ जाती है, ठीक है, एरे डॉट लेंथ से। अब क्या करता हूँ ना मैं, तो मैं ना एक इसको फंक्शन को हटाऊँ, इसको पूरा कमेंट कर देते हैं, इसका काम नहीं है, ठीक है। मैं क्या चाहता हूँ, तो मैं ना यहाँ पर लिखता हूँ सपोज मैंने क्या किया, साइज़ तो बता दिया लेकिन उसमें कुछ इनिशियलाइज नहीं किया, उसमें कुछ इनिशियलाइज नहीं किया है, ठीक है। और मैं फंक्शन के थ्रू फॉर लूप का यूज़ करके कैसे सारी वैल्यूज डाल सकता हूँ इसके अंदर वो देखिएगा, ठीक है। तो मैं लिखता हूँ फंक्शन, तो मैं फॉर लूप यूज़ करना सिखा रहा हूँ एरे के साथ, ठीक है। तो वो देख लीजिए ध्यान से, फंक्शन और फंक्शन का नाम देता हूँ एरे विद लूप, कुछ भी नाम रख सकते हैं ना, ठीक है। मैं क्या चाहता हूँ इसके अंदर वैल्यू कहाँ से स्टार्ट हो ये दिखा देता हूँ, ठीक है। तो मैं एक अनसाइन इंटीजर ले लूँगा, क्या कर रहा हूँ अभी बताऊँगा, अभी बताऊँगा, चिंता करने की कोई बात नहीं है। एक्स, ए, इसको पब्लिक टाइप बना देता हूँ, इसकी विजिबिलिटी पब्लिक होगी। और क्या ये व्यू तो करेगा ही, और इसमें वैल्यू भी डाल ही रहा है, ठीक है, वैल्यू भी डाल ही रहा है, तो ठीक है, ना व्यू आएगा ना प्योर आएगा, ओके। रिटर्न टाइप कुछ होगा नहीं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, मैं क्या करूँगा यहाँ पे सिंपली एक फॉर लूप चलाऊंगा, फॉर इंट, इंट नहीं, यहाँ पे अनसाइन इंट लेंगे, क्यों बिना मतलब में हम अपनी गैस फुकाएं, ठीक है। आई इक्वल्स टू ज़ीरो, कितना है इसका, अब देखना मैं इस लूप को कहाँ से चलाऊंगा, जीरो से लेके, यानी इसका जीरो इंडेक्स से लेके, ठीक है, जीरो इंडेक्स से लेके चला दूंगा मैं इसकी लेंथ तक, A R R dot length तक, और वैल्यू करेंगे हर बार, मतलब इंडेक्स की वैल्यू प्लस करेंगे। क्या होगा इंडेक्स, क्या करना चाह रहा हूँ मैं ये देख लो, ये पांच इंडेक्स हैं, एक दो तीन चार पाँच, जी पाँच है। तो मैं यहाँ पे क्या करना चाह रहा हूँ, मैं ये करना चाह रहा हूँ कि ना मेरे पास कोई वैल्यू भेजे, मेरे पास ना यहाँ से कोई वैल्यू भेजे, और मैं किस तरह की वैल्यू डाल दूँ इसमें, जो एरे है ना उसमें क्या डालूँ, जो यहाँ से वैल्यू आई है ना पहली वैल्यू वो, फिर उसके बाद उसकी अगली वैल्यू, उसकी अगली वैल्यू, उसकी अगली वैल्यू, उसकी अगली वैल्यू, यानी कि यहाँ पे कौन सी वैल्यू आएगी, जैसे उसने भेज दिया मेरे को सपोज फाइव, ठीक है। इसके नेक्स्ट क्या आता है, सिक्स आता है, सेवन आता है, एट आता है, नाइन आता है, ठीक है। तो मैं ये वैल्यू यहाँ पे डालना चाहता हूँ, तो ये फॉर लूप का यूज़ करके किस तरह डालूंगा वो दिखा रहा हूँ तुम्हें, ठीक है। चलो ओके, और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इंडेक्स को प्लस प्लस कर देता हूँ, तो इससे आई की वैल्यू क्या होगी, zero one two three four, ठीक है। फोर पे जाके क्यों रुक जाएगी, क्योंकि एरे डॉट लेंथ क्या है, फाइव है, एरे डॉट लेंथ फाइव है, फाइव से पहले रुकना है इसे, ठीक है। फॉर लूप अभी सिखाया था थोड़ी देर पहले ही। चलिए अब मैं यहाँ पे क्या लिखता हूँ, मैं यहाँ लिखता हूँ एरे ऑफ आई, ठीक है। इसमें क्या वैल्यू डाल दो, इसमें वैल्यू डाल दो जो उसने भेजी है एक्स में, उसके बाद प्लस कर दो आई को, ठीक है। ये क्या करेगा, इनिशियली आई की वैल्यू जीरो है, तो क्या स्टार्टिंग में क्या आएगा, फर्स्ट इंडेक्स पे, मतलब जीरो इंडेक्स पे, क्योंकि देखो अभी एक करके बताता हूँ आराम से, आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। ये खास तौर पे यार उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जो पहली बार कर रहे हैं, ठीक है, जिन्होंने कर रखी है ऑलरेडी कोई ना कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, उनके लिए तो बच्चों खेल होगा ये, ठीक है। यहाँ लिखा मैंने आई इक्वल्स टू जीरो, ठीक है। और यहाँ क्या होता है, सबसे पहले इस लूप के अंदर आ गए, आई इक्वल्स टू जीरो के आ गए, क्योंकि क्या थी एरे डॉट लेंथ क्या है, मैंने यहाँ पे दे रखी है फाइव, ठीक है, फिक्स साइज है ना, फाइव दे रखा है मैंने। तो क्या जीरो फाइव छोटा है? हाँ जी छोटा है, यहाँ पे आ जाएगा। तो एरे ऑफ जीरो पे क्या रखेगा ये, जो भी मैं यहाँ पे वैल्यू दूंगा, ठीक है, एक्स में प्लस जीरो, तो जो वैल्यू आएगी एक्स की यहाँ आ जाएगी। अगली बार क्या होगा, एरे के फर्स्ट इंडेक्स पे यहाँ वैल्यू एक से इंक्रीज होगी ना, फर्स्ट इंडेक्स पे क्या आएगा, एक्स प्लस वन, ठीक है, फिर अंडरस्कोर एक्स प्लस टू, इस तरह से वैल्यू आएंगी, ठीक है जी, ठीक है, डन हो गया। आप समझ गए होंगे। और हम देखते हैं अब, अब वैल्यू को इसमें डाल के देखते हैं वैल्यू को क्या होता है, ठीक है। ये सारा सही काम कर रहा है, सही काम कर रहा है, ओके। डिप्लॉय करता हूँ, कंपाइल हो चुका है हमारा सही से, डिप्लॉय कर दिया मैंने। ये रहा मेरा स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। ये क्या कह रहा है, हाँ वैल्यू लेना चाह रहा है मेरे से। हम्म, मैं कहाँ से स्टार्ट करता हूँ, टेन से। ये मेरी फर्स्ट इंडेक्स टेन आनी चाहिए, फिर इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन, ठीक है, ऐसे। और मैंने इसे कॉल कर दिया। इससे पहले मैं इसको कॉल करूँगा ना यार, देखो यहाँ पे क्या करता हूँ, अभी मैंने इसको रन नहीं किया है, मैंने इसको रन नहीं किया है, इसको कॉल नहीं किया है फंक्शन को, ठीक है। मैं यहाँ डालता हूँ फर्स्ट इंडेक्स की वैल्यू चेक करना चाहता हूँ, जीरो है। मैं थर्ड इंडेक्स की वैल्यू चेक करना चाहता हूँ, जीरो है, ठीक है। चेंज नहीं हुआ, इसका मतलब ये नहीं है कि मैंने क्लिक नहीं किया है, मैंने क्लिक किया है भाई, मैंने क्लिक किया है। क्यों है ऐसा? क्योंकि अभी क्या मैंने कोई वैल्यू इनिशियलाइज नहीं करी, तो बाई डिफॉल्ट वैल्यू जो रहती है वो रहती है, बाई डिफॉल्ट वैल्यू जीरो है क्योंकि अनसाइन इंटीजर है। ये बात समझ रहे हैं, समझ रहे हैं, डन। अब मैंने इस फंक्शन को कॉल कर दिया, अब मैं इस फंक्शन को चेक करूंगा, थर्ड पे क्या है थर्टीन, जीरोथ पे क्या है टेन, ठीक है, फोर्थ पे क्या है फोर्टीन, ठीक है। तो जो यार पहली बार कर रहे हैं वो समझ लें कि एरे के साथ फॉर लूप किस तरह यूज़ होता है। एरे के साथ लूप बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, बहुत ही ज़्यादा यूज़ होते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को देख लिया, समझ लिया, तो यार ये बहुत बढ़िया चीज़ थी अगर समझ लिया तो। इसके बाद हम क्या देखते हैं, इसके बाद मैं दिखा देता हूँ तुम्हें कि कैसे कैसे फंक्शन के अंदर एरे क्रिएट करते हैं, ये दिखा देता हूँ फंक्शन के अंदर एरे कैसे बनाएंगे और फंक्शन से एरे कैसे रिटर्न करते हैं, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते हैं, अ, इसको भी कमेंट कर देता हूँ, इसका भी काम ख़त्म, और नया फंक्शन बनाते हैं, ठीक है। ठीक है, तो एक फंक्शन बनाता हूँ, फंक्शन क्रिएट एरे नाम का, क्रिएट एरे, ठीक है। इसके अंदर एरे क्रिएट करूँगा मैं, इसको पब्लिक टाइप का बनाता हूँ, ठीक है। इसकी विजिबिलिटी पब्लिक हो गई। और क्या ये कुछ छेड़खानी करेगा? नहीं भी हो रहा है, ठीक है, ये कुछ छेड़खानी नहीं कर रहा उसके साथ। और रिटर्न चाहिए हमें कुछ, रिटर्न कर देता हूँ मैं, कोई वैल्यू रिटर्न करके दिखा दूंगा आपको, किसी एरे की कोई पर्टिकुलर वैल्यू रिटर्न करके दिखा दूंगा। इसको भी अनसाइन इंटीजर टाइप का ही बना रहा हूँ, सिंपल रखने के लिए बातों को, ठीक है। चलिए मैं क्या करता हूँ, मुझे अपना एरे बनाना है यहाँ पे, तो एरे बनाने के लिए क्या करना पड़ता है मेमोरी के अंदर, तो मेरे को लिखना पड़ता है, देखिएगा ध्यान से, अनसाइन, और यहाँ पे देना पड़ेगा मेरे को स्क्वायर ब्रैकेट, यहाँ लिखना पड़ेगा मेमोरी, ठीक है। मैं मेमोरी में बना रहा हूँ, ठीक है। मेमोरी इक्वल्स टू, मेमोरी से पहले नाम देना पड़ेगा, जो मैं अपने एरे का नाम देना चाहता हूँ, मैं देना चाहता हूँ एरे मेमोरी, ठीक है। मैं ये नाम देना चाहता हूँ, मेरी मर्जी कुछ भी दे सकता हूँ, ठीक है। कैमल केसिंग फॉलो कर लेते हैं, एरे मेमोरी, ठीक है। मैंने ये नाम दे दिया इसको।
और इसके बाद लिखते हैं न्यू, ये देखना, ये ध्यान से देखना, न्यू, इसके बाद मैं लिखूंगा अनसाइन इंट और स्क्वायर ब्रैकेट, और यहाँ पे साइज़, मैं साइज़ देना चाहता हूँ इसका, लेट से तीन साइज़ का एरे बनाना चाहता हूँ, ठीक है, और ये मेरे पास सेमी कॉलम, ठीक है। वार्निंग से सिंपल कि ये रिटर्न नहीं किया और इसको यूज़ नहीं किया है, बस इसलिए। तो यार ये होता है हमारा, इसको थोड़ा अलग से दिखाता हूँ, ठीक है, ये हो रहा मेरा सिंटैक्स, ये होता है हमारा सिंटैक्स हमारा मेमोरी के अंदर एरे बनाने का, ठीक है। इस बात को ध्यान से देख लो किस तरह बनता है, और ये होता है हमारा फिक्स साइज एरे, ठीक है। और चलो यही बता देता हूँ मैं तुम्हें कि ना मेमोरी के अंदर हम सिर्फ फिक्स साइज एरे ही बना सकते हैं, डायनेमिक साइज एरे नहीं बना सकते हैं, बात खत्म, ठीक है। इस बात को याद रखना, क्योंकि अगली वीडियो में तुम्हें डायनेमिक में उसमें एरे बना के दिखाऊंगा फंक्शन के अंदर, ठीक है। चलो बता दूंगा अभी, पर तुमने बात तो सुनी ली है तो एक बात को दोबारा क्या बोलने की जरूरत है, ठीक है। मैं क्या करता हूँ ना कि ये array memory A R R, एक सेकंड देखना, ए आर आर मेमोरी के फर्स्ट इंडेक्स पे मैं एक वैल्यू सेट कर देता हूँ, लेट से थर्टी थ्री, ठीक है। मैंने एक वैल्यू सेट कर दी सिंपल, और अब इसको रिटर्न कर देंगे, रिटर्न कर देंगे हम, क्या करूँगा देखना, रिटर्न किस तरह करूँगा, मेमोरी और कौन सी वैल्यू, फर्स्ट इंडेक्स की वैल्यू को मैंने रिटर्न कर दिया, ठीक है, यहाँ से रिटर्न कर दिया। अब देखो यार इसी को समझ रहे हो ना, ये चीज़ बार बोलने की जरूरत तो नहीं है ना कि तीन यहाँ पे क्या है बॉक्सेज हैं, एक तो यार क्या बोलूँ, तीन बॉक्सेज हैं, ठीक है। यहाँ जीरो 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 था स्टार्टिंग में, मैंने फर्स्ट इंडेक्स पे क्या कर दिया, यहाँ पे थर्टी थ्री रख दिया और इसी इंडेक्स को यहाँ से रिटर्न कर दिया, ठीक है। ऐसे भी रिटर्न कर सकते हैं, जरूरी नहीं कि पहले एक बार उसको किसी दूसरे वेरिएबल में रखो और फिर उसको रिटर्न करो, ठीक है। चलो मैं इसे डिप्लॉय करके दिखा देता हूँ, इसको हटाते हैं, चलो भाई तुम डिप्लॉय हो जाओ, ओके हो गया डिप्लॉय, इंस्टेंस क्रिएट हो गया। और यहाँ क्या हो रहा है, ये क्या, अच्छा ये वो एरर की वैल्यू थी इस वाले की, अब इसका कुछ काम नहीं हो रहा, हम इससे कुछ छेड़खानी नहीं कर रहे हैं, हम ये करेंगे इसलिए क्रिएट एरे, क्रिएट एरे, और वो एक वैल्यू रिटर्न कर रहा है हमें एरे के कौन से इंडेक्स की, फर्स्ट इंडेक्स की, और ये आ रही थर्टी थ्री, ठीक है। तो इस तरह हम कैसे क्रिएट करते हैं, इस तरह हम एरे क्रिएट करते हैं मेमोरी के अंदर, ठीक है, यानी फंक्शन के अंदर। चलिए जी ये देख लिया आपने। अब इसी में देख लो कि ये वाला जो एरे है मैंने यहाँ से पब्लिक हटा दिया, मैंने यहाँ से सपोज पब्लिक हटा दिया, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसको डिप्लॉय करता हूँ, ठीक है। तब तुम्हें थोड़ी इंपॉर्टेंस समझ में आएगी जो मैं कर रहा हूँ अभी, ठीक है। यहाँ क्या है, मैं इस एरे को एक्सेस नहीं कर पाया क्योंकि पब्लिक हटा दिया, ठीक है। तो इसको भी इस मैंने आपको बताया था ना कि पब्लिक की वजह से क्या होता है, गेट फंक्शन आ जाता है, ठीक है। अब गेट है नहीं, ठीक है, मैं गेट फंक्शन बना के दिखाता हूँ आपको, ठीक है। देखता हूँ फंक्शन, इसको हटाते हैं पहले, इसको भी हटा देते हैं, एक नया फंक्शन बनाते हैं, और नया फंक्शन बना देते तो ऊपर बनाएंगे जी, ऊपर बनाएंगे, ठीक है। इन सबको भाई नीचे भेजो, इन सबको नीचे भेज दिया, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, पहले तो इसमें कुछ वैल्यू डाल देते हैं, ठीक है, वैल्यू डाल देते हैं इसके अंदर, ओके। यहाँ से मैं आपको सिखा दिया था वैल्यू डालना, ठीक है। तो यहाँ पे वैल्यू डाल देते हैं, क्या करते हैं, चलो कंस्ट्रक्टर का यूज़ कर लेते हैं थोड़ा यार, कंस्ट्रक्टर भी हाथ सेट हो जाएगा, कंस्ट्रक्टर कहीं यूज़ ही नहीं करते हैं यार हम, कंस्ट्रक्टर।
और इसके अंदर वैल्यू सेट करेंगे हम ए आर आर में ten twenty thirty forty fifty, और ये थर्टी में थ्री रह गया था। ओके, ब्रैकेट बंद, सेमी कॉलम, ठीक है। तो मेरी वैल्यू ऐसे सेट होगी। क्या कि यार कंस्ट्रक्टर में सिखाया था तुम्हें कि किसी भी स्टेट वेरिएबल की वैल्यू सेट करने का काम आता है, कर दिया मैंने, तो थोड़ा रिवीजन भी हो जाता है इस चीज़ों से, ठीक है। मैं करता हूँ यहाँ पे फंक्शन, फंक्शन मैंने लिखा है यहाँ पे, और मैं करना चाहता हूँ रिटर्न एरे दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। कैसे रिटर्न करते हैं एरे किसी फंक्शन में से, ठीक है। कुछ भी नहीं लेगा ये, एक सेकंड ऊपर चलो, ये कुछ भी नहीं लेगा एज अ पैरामीटर, इसको पब्लिक कर देता हूँ, ओके, हम्म, पब्लिक कर दिया, और इस वाले एरे को मैं रिटर्न करना चाहता हूँ, ठीक है, ओके जी। तो व्यू टाइप का होगा ये, व्यू टाइप का होगा, देखते हैं देखते हैं देखते हैं, और रिटर्न करेंगे हम, हाँ रिटर्न्स क्या किया मैंने, एक एरे रिटर्न कर रहा हूँ, तो एरे रिटर्न करने के लिए मेरे को लिखना पड़ेगा यहाँ पे अनसाइन इंट एरे किस टाइप का है, उस टाइप का ये एरे बनाना पड़ेगा मेरे को यहाँ पे, और क्या है मेमोरी में हम उसको यूज़ कर रहे हैं तो मेमोरी लिखना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे मैं सिंपल लिखता हूँ रिटर्न, रिटर्न एरे का नाम क्या था, ए आर आर, और क्लोज कर दिया इसे। कुछ दिक्कत आ रही है, एक सेकंड, क्या कह रहा है ये, ये क्या कह रहा है, storage reference is not implicit. Okay जी, तो कुछ भी नहीं है यार, ये मेरा ऐसे पाँच साइज़ का है ना, तो साइज़ नहीं दिया मैंने सिंपल, ठीक है। एरे क्या होता है, डायनेमिक एरे भी ऐसे रिटर्न होता है, उसमें क्या यहाँ पे साइज़ नहीं होता है सिंपल। जब डायनेमिक करेंगे इसके बाद तब दिखा दूंगा। ओके जी, तो ये हो गया मेरा यहाँ से एरे रिटर्न। मैं इसको हटाता हूँ यहाँ से, मैं डिप्लॉय करता हूँ नए अपने कॉन्ट्रैक्ट को, ठीक है। मैंने इसे ओपन किया, यहाँ पे रिटर्न एरे का एक फंक्शन आ गया है, इसे मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो ये मेरी वैल्यूज आ गई ten twenty thirty forty fifty, सही है। तो यार इतना ही था हमारा एरे के अंदर, ठीक है। एरे में यार मैंने हर चीज़ कवर कर ली, मैंने आपको सारे इसके मेथड्स बता दिए, ठीक है। यार इस थोड़ा अच्छे से लिखता हूँ, ठीक है। मेथड्स बता दिए मैंने आपको, किस तरह रिटर्न करा सकते हैं एरे को, किस तरह फॉर लूप का यूज़ कर सकते हैं एरे के साथ, ठीक है। और क्या बताया मैंने आपको, मैंने आपको बताया किस तरह वैल्यू गेट करी जाती है, ठीक है। और भी काफ़ी तरह की चीज़ें बता दी यार। एरे यार कंप्लीटली मैंने कवर कर दिया फिक्स साइज एरे, ठीक है। लगे हाथ एक और बात बता देता हूँ यार मैं तुम्हें कि जो मैंने आपको रीज़न बताया था ना फॉर लूप के टाइम पे कि हम फॉर लूप ज़्यादा बड़ा नहीं करते हैं क्योंकि गैस कॉस्ट होती है ज़्यादा, ठीक है, कॉस्ट ज़्यादा हो जाती है। यही रीज़न है, सेम रीज़न है कि हम एरे रिटर्न नहीं करते हैं, क्योंकि जब एरे रिटर्न करते हैं ना कॉस्ट ज़्यादा लगती है, ठीक है, कॉस्ट ज़्यादा लगती है, गैस ज़्यादा होती है हमारी कंज्यूम, ठीक है। तो जैसा आप देख रहे हो मैंने यहाँ से एरे रिटर्न कराया था तो पूरा पूरा एरे आ गया ना यहाँ पे। लेकिन जब मैंने इसको पब्लिक किया था, जब मैंने इसको पब्लिक किया था तो सिंपली हमसे पूछा था कौन सा इंडेक्स का आप वो चाहते हो, कौन से इंडेक्स का आप डेटा चाहते हो, ठीक है। तो ये हमसे इंडेक्स पूछ रहा था, यहाँ पूरा पूरा एरे दे रहा है, ठीक है। तो हम ये ट्राई करते हैं, अवॉइड करते हैं कि हम एरे रिटर्न ना करें, ठीक है, हम एरे रिटर्न ना करें। तो जिनको पहले से एरे आता होगा तो शायद उन्होंने वीडियो छोड़ दी होगी, लेकिन अब वो इस बात को मिस कर जाएंगे, ठीक है। तो यार वीडियो छोड़ा ना करिए, क्योंकि यार जिसको पहले से भी आता है ना, मतलब कोई ना कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कर रखी है, स्पीड में देख लो, लेकिन ये तुम्हारे काम आएगी बातें। मुझे भी नहीं पता मैं कौन सी बात कहाँ पे बता दूंगा यार, हर चीज़ एक एक वर्ड मेरे को पता थोड़ा ना मैं कहाँ बताने वाला हूँ, वरना मैं आपको पहले बता दूँ ये बात मैं यहाँ बताने वाला हूँ, यहाँ सुन लो, ठीक है। सर वीडियो देखा करिए पूरा। तो ये वाली बात थी, जिसने नहीं देखी होगी, जिसने वीडियो स्किप कर दी होगी तो वो इस बात को मिस कर देगा। तो यार ये वाली बात याद रखना, जैसे फॉर लूप में मैंने आपको बताई थी गैस कॉस्ट हो जाती है ज़्यादा बड़ा फॉर लूप करने से, वैसे ही एरे रिटर्न करने से भी कॉस्ट ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक, गैस ज़्यादा कॉस्ट होती है हमारी, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।